हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी थर्ड मई से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखिए आपका एक एक लाइक, एक एक सब्सक्रिप्शन, एक एक शेयर हमारे लिए बहुत मायने रखता है। इनफैक्ट यही एक मोटिवेशन भी होती है नेक्स्ट वीडियो को बनाने के लिए। तो अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप खुल के लाइक करें, खुल के शेयर करें, खुल के सब्सक्राइब करें। इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपने वीडियोस को, सॉरी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of pentacles reverse and aloneness. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक आपका ओवरऑल के लिए देखें तो खर्चा हो सकता है, और ये जनरल रीडिंग होती है तो ये खर्चा सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए अच्छी चीज़ों पे खर्चा हो सकता है और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई इतना आप नहीं चाह रहे हैं खर्चा करना, लेकिन फिर भी आपका खर्चा हो रहा है। और देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपने पीछे कुछ सेविंग्स करी थी और इस वीक उन्हीं सेविंग्स में से आप खर्च कर रहे हैं या फिर आपका खर्चा हो रहा है, या फिर इन सेविंग्स को फर्दर आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। और ये इन्वेस्टमेंट भी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ लोगों के लिए प्रॉपर्टी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए म्यूचुअल फंड्स हो सकते हैं। तो देखिए ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी कि एक you know खर्चा हो रहा है और कहीं प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक, टैंजिबल, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड इतना कंफर्ट, इतना एक you know secure आप नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए ये कार्ड ये भी कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ के साथ अगर आप बहुत एक अटैचमेंट महसूस कर रहे थे, बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, आपको ऐसा लग रहा था कि भाई ये चीज़ तो आप हमेशा ही अपने साथ रखेंगे या फिर इस चीज़ को आप कभी भी नहीं छोड़ेंगे, और इस वीक कहीं थोड़ा थोड़ा आपकी ग्रिप ढीली हो रही है, थोड़ा थोड़ा आपको ऐसे लग रहा है कि भाई छोड़ दे तो बेहतर है, या फिर सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे उसी चीज़ को आपको let go करना पड़ रहा है या फिर आप let go कर रहे हैं। और देखिए इन द प्रोसेस यहाँ पे अलोननेस का कार्ड कहता है कि एक अकेलापन या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप चाह रहे हैं।
और देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि पीछे अगर पार्टनरशिप में आप काम कर रहे थे और पार्टनरशिप को ही आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था तो उसको ही आप छोड़ना चाह रहे हैं, आप इंडिपेंडेंटली काम करना चाह रहे हैं। और देखिए ओवरऑल के लिए भी कहीं अलोननेस का कार्ड कहता है कि अपनी किसी भी चीज़ के लिए आप किसी के ऊपर भी डिपेंड नहीं होना चाह रहे हैं और मन ही मन एक थॉट चल सकता है कि भाई अब अकेले ही करना है और एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में भी आप रहते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को लेकर ज़्यादा सोच रहे हैं, ज़्यादा समझना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी चीज़ पे आप रिसर्च भी इस वीक या तो करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और यहाँ पे Aries मैं आपको यही कहूँगी कि टाइम टू टाइम थोड़ा सा पॉज लेके चीज़ों को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि देखिए जब हम ऐसा करते हैं तो हम खुद को थोड़ा सा देख पाते हैं कि जो भी हम चाह रहे हैं हमारे एक्शन इनिशिएटिव्स उनके साथ अलाइन हैं या नहीं हैं। लेकिन देखिए जब इसी थिंकिंग मोड में हम बहुत डीप चले जाते हैं या फिर इसी चीज़ को हम ओवर कर देते हैं, तब एक परेशानी भी हम लेकर आते हैं। तब देखिए उल्टा होता है, हम अपने गोल अपने मकसद से डिविएट हो जाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहें, लेकिन too much you know thinking या फिर ओवर थिंकिंग अगर आपको लगे कि आप कर रहे हैं तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं जजमेंट एंड ब्रेक थ्रू। और देखिए जजमेंट का कार्ड कहीं डिसीजन चॉइसेस लेने की बात करता है और इस वीक पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसा ही या तो हो रहा है या फिर आप करना चाह रहे हैं। और देखिए नीचे ब्रेक थ्रू का कार्ड कहता है कि हो सकता है कुछ आप करना चाह रहे थे, किसी को कहना चाह रहे थे, लेकिन बहुत एक लिमिटेशंस, बहुत एक रिस्ट्रिक्शंस आप महसूस कर रहे थे। और देखिए ये रिस्ट्रिक्शंस, ये लिमिटेशंस सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं। कुछ के लिए एक्सटर्नली <clears throat> हो सकता है कि ये लिमिटेशंस, ये रिस्ट्रिक्शंस थी सोसाइटी की तरफ से, रिलीजन की तरफ से, फैमिली की तरफ से, या फिर किसी भी और वजह से। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ये रिस्ट्रिक्शंस you know आप ही के थॉट्स की वजह से थी, आप ही के बिलीफ सिस्टम की वजह से थी। देखिए फिर से जो भी रिस्ट्रिक्शंस, जो भी लिमिटेशंस आप महसूस कर रहे थे, जो आप चाह रहे थे उसको करने के लिए, इस वीक कहीं उन्हीं सब लिमिटेशंस को आप तोड़ना चाह रहे हैं या तोड़ रहे हैं और कहीं एक फ्रेश स्टार्ट अपने लिए करना चाह रहे हैं, एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, पुरानी चीज़ों को छोड़ के फिर से मैं कहूँगी नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी इस वीक या तो आपको लेना पड़ रहा है या फिर आप ले रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप बहुत क्रिटिकल, जजमेंटल खुद को लेकर या फिर लोगों को लेकर हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप Aries पाएँ इस वीक तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब हम बहुत क्रिटिकल खुद के लिए हो जाते हैं तो हम खुद के लिए बहुत हार्ड हो जाते हैं और इन द प्रोसेस हम अपने आप को बहुत परेशान करते हैं। और जब हम लोगों के लिए क्रिटिकल हो जाते हैं तो देखिए कभी भी वो लव अफेक्शन हम उनसे नहीं कर पाते हैं, एक हेल्दी रिलेशनशिप्स नहीं उनके साथ बना पाते हैं। और जब हम सिचुएशन सर्कमस्टांसेस के लिए क्रिटिकल होते हैं तो देखिए एक नेगेटिव एनर्जी हम उसी चीज़ के लिए क्रिएट करते हैं। तो जिस भी चीज़ के लिए अगर इस वीक Aries आप बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं तो फिर से मैं कहूँगी उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए ब्रेकिंग ट्रेल का कार्ड है और देखिए ये कार्ड कहता है break through is at hand. और देखिए यहाँ पे पर्सनल फ्रंट के लिए भी आप लोगों के लिए ब्रेक थ्रू का कार्ड है। तो यहाँ पे देखिए हो सकता है बहुत सारे Aries इन लिमिटेशंस, इन रिस्ट्रिक्शंस को तोड़ना चाह रहे हैं, नहीं तोड़ पा रहे हैं, या फिर कोई चीज़ है जो आपको रोक रही है। तो गाइडेंस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि सभी लिमिटेशंस, सभी रिस्ट्रिक्शंस को तोड़ के एक फ्रीडम अपने लिए लेकर आएँ, एक लिबरेशन अपने लिए लेकर आएँ और जो भी आप चाहते हैं उसको खुल के करें, खुल के अपनी ज़िंदगी जिएं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए थर्ड हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of pentacles reverse and playfulness. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए ये इश्यूज, ये मसले डिफर कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि जितना प्रॉफिट आपने एक्सपेक्ट किया था उतना प्रॉफिट आपको नहीं मिल रहा है, कुछ के लिए हो सकता है जो भी आप पीछे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कर रहे थे या फिर इस वीक कर रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा था कि यही चीज़ें long term stability, long term security आपके प्रोफेशनल फ्रंट में लेकर आएंगी और इस वीक कहीं आपको लग रहा है कि भाई ये तो पॉसिबल नहीं होगा, या फिर एक लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी, एक लॉन्ग टर्म सिक्योरिटी आप नहीं देख पा रहे हैं। और देखिए ओवरऑल भी कहीं एक डिस्कम्फर्ट सा रहता हुआ दिख रहा है, आप उतने कंफर्टेबल या फिर उतने एक you know happy state में सरफेस लेवल पे नहीं रह रहे हैं। और देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनसे कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं। और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके व्यूज़ अपने कोलीग्स, अपने कोवर्कर्स के साथ नहीं मैच कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज आप नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा है, कहीं डीपर लेवल के लिए प्लेफुलनेस का कार्ड कहता है कि बियॉन्ड द पॉइंट आप किसी भी चीज़ से इफेक्ट नहीं हो रहे हैं। आप बहुत ही मन ही मन केयर फ्री सी एनर्जीज में हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है ये जो होगा देखी जाएगी, आज के ऊपर फोकस करो, जो कर सकते हो वो करो, जो नहीं कर सकते हो उसे छोड़ दो। और देखिए Taurus, अगर आप ऐसी एनर्जीज में हैं तो यही एक आइडियल सिचुएशन भी होती है, क्योंकि इस पूरी ही दुनिया में एक भी ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कोई मसला ना हो, जिसकी लाइफ में कोई इशू ना हो। और जब इन इश्यूज़, इन मसलों को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और इनके साथ अपने स्टेट ऑफ माइंड को नहीं ख़राब होने देते हैं, तब देखिए हम इतने स्ट्रांग हो जाते हैं कि कोई भी चीज़ हमें परेशान नहीं कर पाती। तो कुछ Taurus के लिए अगेन लिटरली ऐसी एनर्जीज़ हैं, और कुछ Taurus को देखिए ऐसा भी लग सकता है कि या तो उनकी इमेच्योरिटी या फिर उनकी केयरलेसनेस की वजह से, या फिर कोई इंसान वर्क फ्रंट में है जिनकी केयरलेसनेस या फिर जिनकी इमेच्योरिटी की वजह से ये इश्यूज़, ये मसले हो रहे हैं। और अगर ऐसा भी आप पाएँ Taurus, तो देखिए जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं, उनके हल पे फोकस करें, कैसे आप उनको ठीक कर सकते हैं उन पे फोकस करें। क्योंकि देखिए एक रूट कॉज चीज़ों को लेकर जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि ये क्यों हो रहा है हमें पता होना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा हमें क्यों पे फोकस नहीं करना चाहिए। जैसे ही हमें रूट कॉज पता लगे वैसे ही हमने कैसे उसको ठीक करना है उस पर हमें फोकस करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल देखिए फिजिकल बॉडी में कोई भी प्रॉब्लम होती है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर बोलता है भाई फलां फलां की वजह से आपको खांसी है, ज़ुकाम है, और उसी चीज़ का वो एंटीबायोटिक देते हैं, हम खाते हैं, ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर हम बहुत ज़्यादा सोचने लग जाएं कि भाई ये मुझे क्यों हुआ, क्यों मुझे बुखार हुआ, क्यों you know मुझे खांसी हुई, अब क्या होगा, तो फिर हम परेशान होंगे। और जब हम अगेन दवा खाते हैं तो उसी प्रॉब्लम से हम बहुत आसानी से निकल जाते हैं। ऐसे ही देखिए जो भी चीज़ें हमारी लाइफ में हो रही हैं, अगर हम ऐसी एनर्जीज़ में रहते हैं तो फिर अपने आप सब चीज़ें सॉल्व होती रहती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं डेथ एंड हार्मनी। और देखिए कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक या तो कोई चीज़ एंड हो रही है, नई बिगनिंग हो रही है, या फिर किसी चीज़ को एंड करके एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं ये ट्रांजिशन वाला फेज़ इतना स्मूथ रहता हुआ नहीं दिख रहा है, कहीं आपके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट हो रहा है इसी एंडिंग, इसी बिगनिंग को करना।
और देखिए होता भी है Taurus, पुरानी चीज़ें भले ही हमें सर्व ना कर रही हों, भले ही उनकी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले हम फेस कर रहे हों, लेकिन पुरानी चीज़ों के साथ इतना अटैचमेंट हो जाता है, इतना एक कंफर्ट जोन हो जाता है कि हम चाह के भी उनको नहीं छोड़ पाते हैं। और देखिए ऑन the contrary नई चीज़ें भले ही कितनी भी अच्छी हों, हमें पूरी तरीके से उनके बारे में नहीं पता होता है, तो एक फियर, एक एंग्जाइटी रहती है और इसीलिए देखिए पूरी तरीके से हम उनको welcome नहीं कर पाते हैं या फिर खुल के हम उसको नहीं एक्सेप्ट कर पाते हैं। और देखिए जब तक ये एंडिंग बिगनिंग हम अपनी लाइफ में नहीं करते हैं तब तक एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी हम अपनी लाइफ में नहीं ला पाते हैं। तो देखिए नटशेल में बहुत इंपॉर्टेंट है कि पुरानी चीज़ों को आप एंड करें और नई चीज़ों को आप एक्सेप्ट करें। और देखिए अगर आप अपनी लाइफ को थोड़ा सा भी पॉज करके देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि कैसे एंडिंग और बिगनिंग हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। देखिए हर दिन दिन एंड होता है, नई सुबह होती है और कैसे देखिए दूसरे दिन का हम इंतज़ार करते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि नई सुबह, नया दिन हमारे लिए नई उम्मीद लेकर आएगा, नई चीज़ें लेकर आएगा। और ऐसे ही देखिए जब हम छोटे होते हैं कैसे you know हम पुराने जूते, पुराने कपड़े let go कर देते हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि पुराने जूतों को अगर हमने ज़बरदस्ती पहनने की कोशिश करी तो हमारे पैर में दर्द होगा, हम अच्छे से चल भी नहीं पाएंगे। तो देखिए इसी तरीके से जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, आप जितनी जल्दी उनको let go करेंगे उतनी ही जल्दी एक सुकून अपनी लाइफ में लेकर आएंगे और उतनी ही जल्दी जो भी अच्छी चीज़ें आपका इंतज़ार कर रही हैं, आपकी ज़िंदगी में आने के लिए इंतज़ार कर रही हैं, उनको भी आप अपनी लाइफ में ला पाएंगे। और यही देखिए नीचे हार्मनी का कार्ड भी आपको कह रहा है। हार्मनी कहीं बहुत ही एक पीस, बहुत ही एक सुकून की बात करता है। तो फिर से मैं Taurus आपको यही कहूँगी कि झटपट पुरानी चीज़ों को एंड करें, बहुत ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि जैसे ही आप ये एंडिंग करेंगे वैसे ही बहुत अगेन एक सुकून, बहुत एक पीस आप अपनी लाइफ में लेकर आएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए इन the flow का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एवरीथिंग is smooth sailing. तो देखिए ये कार्ड भी आपको यही गाइडेंस दे रहा है कि आप बहुत ज़्यादा ना सोचें, जैसे चीज़ें आ रही हैं आप वैसे ही उनको लेते जाएं, एक सरेंडर मोड में रहें। क्योंकि देखिए जब हम अगेन एक इन the flow वाली एनर्जीज में होते हैं, हम अपनी ज़िंदगी को बहुत आसान करते हैं। जैसे देखिए नदी के बहाव के साथ अगर कोई इंसान चल रहा होता है तो वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है और बहुत एक एफर्टलेस सारा प्रोसेस हो जाता है। लेकिन जब हम नदी के बहाव के अगेंस्ट जाना शुरू करते हैं तब देखिए हम आगे भी नहीं बढ़ पाते हैं और बहुत एफर्ट लगता है, बहुत मेहनत लगती है। तो देखिए इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups and flowering. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करते हैं और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। देखिए फ्लावरिंग के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो पर्सनली देखिए ये कार्ड मुझे गॉडेस लक्ष्मी की याद दिलाता है या फिर गॉडेस लक्ष्मी की एनर्जीज मुझे इस कार्ड में दिखती हैं। और देखिए हम सब जानते हैं कि गॉडेस लक्ष्मी सुख, समृद्धि, मनी, पैसे की गॉडेस होती हैं और जब इनकी ब्लेसिंग्स होती हैं तो ये चीज़ें हमारी लाइफ में बढ़ती हैं। और इस वीक देखिए गॉडेस लक्ष्मी की ब्लेसिंग्स या तो आप महसूस कर पा रहे हैं या फिर गॉडेस लक्ष्मी की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर हैं, जहाँ पे देखिए डीपर लेवल पे एक कंफर्ट, एक लग्जरी अगेन स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप महसूस कर रहे हैं। मनी, पैसा, टेंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी कि एक कंफर्ट रह रहा है या फिर किसी तरीके का गेन, किसी तरीके का फ़ायदा हो रहा है। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, एक कंटेंटमेंट है। आप जो भी काम कर रहे हैं आप उसको बहुत इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। और क्योंकि देखिए ये किंग का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि कोई मेल फिगर हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जिनकी तरफ से बहुत एक लविंग, केयरिंग एनर्जीज आपके लिए हैं या फिर बहुत एक इमोशनल सपोर्ट आपके लिए अवेलेबल है। और देखिए कुछ जेमिनीज की भी किंग ऑफ कप्स वाली एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे देखिए एक लव केयर, जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके लिए आप महसूस कर रहे हैं और आप भी बहुत कोऑपरेटिव, बहुत सपोर्टिव उनके लिए हो रहे हैं। तो अगेन मैं कहूँगी कि प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखिए पर्सनल फ्रंट को देख लेते हैं। तो पर्सनल फ्रंट में king of pentacles reverse and guilt के कार्ड्स हैं। और देखिए गिल्ट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि किसी चीज़ को लेकर आप मन ही मन बहुत परेशान हो रहे हैं। इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो इस फिगर ने लिटरली you know अपने बाल पकड़े हुए हैं।
तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा मसला नहीं होगा, लेकिन जो भी मसला है उसको लेकर आप परेशान हो रहे हैं। तो देखिए दोनों ही चीज़ों में फ़र्क होता है। हम बहुत परेशान किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं होता है कि वो मसला, वो प्रॉब्लम बहुत बड़ी है। इसका मतलब सिर्फ ये होता है कि कहीं हम मेंटली इमोशनली इतने स्ट्रांग नहीं हैं। और आपने अपनी लाइफ में देखा भी होगा, कई लोग छोटी-मोटी चीज़ों से बहुत परेशान हो जाते हैं, कई लोग बड़ी-बड़ी चीज़ों में भी हंसते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड ये अगेन नहीं कह रहा है कि कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम आपके पर्सनल फ्रंट में आ रही है। ये कार्ड सिर्फ ये कह रहा है कि जो भी पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, छोटा या बड़ा, आप कहीं उस चीज़ को लेके बहुत परेशान हो रहे हैं। और देखिए सबसे पहली चीज़ मैं आपको यही कहूँगी कि आप थोड़ा-सा अपने आप को इमोशनली, मेंटली कैसे और स्ट्रांग बनाएं, उस पे ज़रूर आप वर्क करें। और देखिए दूसरी बात, ये कार्ड गिल्ट की बात करता है, तो हो सकता है कि पीछे कोई गलती, कोई मिस्टेक आपसे हुई या फिर आपके किसी लव्ड वन से हुई और उस पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो देखिए जितनी भी नेगेटिव इमोशंस होती हैं ना जेमिनीज, उनमें से सबसे जो वर्स्ट नेगेटिव इमोशन होती है वो गिल्ट होता है, क्योंकि गिल्ट में हम उस चीज़ के लिए अपने आप को पनिश करते हैं जो हमने कर दी, जो हो गई, अब हम उसको किसी भी हालत में ठीक नहीं कर सकते हैं, या मैं कह सकती हूँ कि पास्ट को हम नहीं बदल सकते हैं। और हम देखिए अपना प्रेजेंट ख़राब करते हैं, अपना फ्यूचर ख़राब करते हैं और इसी साइकिल में कहीं हम अटक जाते हैं और हम फिर आगे भी नहीं लाइफ में बढ़ पाते हैं। तो देखिए इस वीक जो भी चीज़ आपको परेशान कर रही है, आपने पॉज करके सबसे पहले अपने आप को बोलना it's okay, हो जाता है, सबसे गलती होती है, सबकी लाइफ में कुछ ना कुछ इशू है, कुछ ना कुछ मसला है, तो it's fine. अब जो भी चीज़ आपको परेशान कर रही है उसका सल्यूशन क्या है, उसका हल क्या है, उस पे फोकस करें। अब जो हो गया वो हो गया, अब आगे कैसे you know इस चीज़ को आप अवॉइड कर सकते हैं, आगे कैसे उस चीज़ को आप रिपीट ना करें ताकि फिर से आप परेशान ना हो, उस पे आप फोकस करें। क्योंकि वैसे भी देखिए जो भी मिस्टेक्स हम करते हैं उनको अगर हम लर्निंग के जैसे लें, यानी कि उनसे हम सीखें कि भाई ऐसा हमने किया था तो हमें ये बुरा रिजल्ट मिला था जिसकी वजह से हम परेशान हुए थे, तो हम अपने फ्यूचर को बहुत सुधार सकते हैं। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें। और देखिए गिल्ट के ऊपर यहाँ पर किंग ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है, तो कुछ लोगों के लिए देखिए इसलिए भी एक परेशानी रह सकती है क्योंकि कंफर्ट या फिर लग्जरी आप पर्सनल फ्रंट में नहीं महसूस कर रहे हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आपको नहीं मिल रही है। मनी, पैसे से रिलेटेड या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड इश्यूज और मसले हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी खास इंसान के साथ आप एक कमिटमेंट चाह रहे हैं, वो कमिटमेंट आपको नहीं मिल रही है। तो फिर से देखिए इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कोई मसला भी आपको परेशान कर सकता है। और यहाँ पे देखिए फिर से मैं आपको यही कहूँगी जेमिनीज कि ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं और जो भी आपके एक्सटर्नल लाइफ में हो रहा है उसको लेकर आप खुद को क्या बोलते हैं, आपकी इंटरनल रिप्रेजेंटेशन क्या होती है, वही डिटरमिन करता है आप कितना परेशान होंगे या फिर इस प्रॉब्लम को आप कितना बड़ा करेंगे। और देखिए फिर से अगर आप अपनी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव कर पाएंगे, इस वीक को थोड़ा सा आप you know जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं उनसे अटेंशन हटा के जो चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं उन पे फोकस कर पाएंगे, तो अगेन इस वीक की एनर्जीज़ को आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए ग्रेस एंड ग्रैटिट्यूड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है थ्रू ग्रैटिट्यूड जॉय एक्सपैंड्स। तो देखिए इस गाइडेंस कार्ड की एनर्जी ज़्यादा पर्सनल फ्रंट के लिए मुझे दिख रही हैं, क्योंकि पर्सनल फ्रंट में आप परेशान हो रहे हैं और यहाँ पर ये कार्ड बहुत ही क्लियरली आपको मैसेज देता है, जो मैंने आपको अभी कहा कि जो चीज़ें अच्छी हैं आप उन पे फोकस करें और उसके लिए अपना ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करें। आप चाहें तो आप देखिए पेपर पेन लेके ग्रैटिट्यूड लिख भी सकते हैं, आप लिख भी सकते हैं again I am very thankful कि मेरी हेल्थ अच्छी है या फिर मेरे पेरेंट्स मुझे लव करते हैं, या जो भी अच्छी चीज़ें अगेन आपकी लाइफ में हैं उनके लिए आप लिख के ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करें। आप देखेंगे कैसे आपकी एनर्जीज शिफ्ट होती हैं और कैसे आप एक बेहतर एनर्जीज अपनी लाइफ में लेकर आते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सजिटेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of swords reverse and creativity. और देखिए इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए दोनों ही चीज़ें दिख रही हैं, जहां एक तरफ कंफर्ट है, लग्जरी है, कहीं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड एक गेन हो रहा है, एक फ़ायदा हो रहा है, या फिर से मैं कहूँगी कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक कंफर्ट है, वहीं दूसरी तरफ कोई चीज़ मन ही मन आपको परेशान कर रही है या फिर किसी चीज़ को लेकर अगेन एक परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग होती है तो यहाँ पे परेशानी का कारण सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि ये वीक जैसे आपने प्लान किया था या फिर जो आपकी एक्सपेक्टेशंस थी उसके हिसाब से नहीं रह रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि किसी खास इंसान से आपको बहुत एक्सपेक्टेशंस थी, बहुत उम्मीद थी और उनकी तरफ से वैसा रिस्पांस नहीं मिल रहा है। और देखिए इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक हर्ट वाली एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि किसी इंसान सिचुएशन की तरफ से एक चीटिंग भी आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए जो भी हो कैंसेरियंस, इतना मैं आपको बोल सकती हूँ, ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई चीज़ें नहीं होंगी, लेकिन छोटी मोटी चीज़ें अगेन जहां एक तरफ आपको परेशान कर रही हैं, वहीं दूसरी तरफ बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं, वहां दूसरी तरफ बहुत एक you know positive outcome, positive result, पीछे जिस भी चीज़ के लिए आपने एफर्ट किया, मेहनत करी, उसी से ही रिलेटेड इस वीक मिलता हुआ भी दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the fool reverse and receptivity. और देखिए रिसेप्टिविटी का कार्ड कहीं लव, इमोशंस, फीलिंग्स, प्यार, मोहब्बत की बात करता है और कुछ ऐसा ही अगेन स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। और क्योंकि ये जनरल रीडिंग होती है तो फिर से मैं कहूँगी थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ही बहुत एक लविंग और केयरिंग वाली एनर्जीज में हैं, जहाँ पे जो भी आपके क्लोज वंस हैं, लव्ड वंस हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनकी अगेन आप बहुत केयर कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को आप एक्सप्रेस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि ये लव केयर आपको आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस या फिर किसी खास इंसान से इस वीक मिल रहा है। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए the fool reverse का कार्ड कहता है कि काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज या तो आपकी हैं या फिर आपकी पर्सनल फ्रंट में कोई इंसान है उनकी हैं। और कहीं देखिए बहुत एक केयरलेसनेस भी रहती हुई दिख रही है, बिना सोचे समझे अगेन या तो आप या फिर जो इंसान है वो चीज़ों को डील कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक मैं कहूँगी अगेन बिना सोचे समझे रिस्क ले रहे हैं, बिना सोचे समझे चीज़ों को कर रहे हैं। तो देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कैंसेरियंस कि आप ज़्यादा सोचें, क्योंकि देखिए ज़्यादा सोचना तो मुझे लगता है एक बीमारी होती है जो कि जितनी जल्दी हम छोड़ें उतना बेहतर है। लेकिन हर चीज़ में एक बैलेंस बहुत ज़रूरी होता है और मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है life is all about balance.
ना तो हमें बहुत ज़्यादा सोचना चाहिए और ना ही हमें बहुत कम सोचना चाहिए। हमें you know moderately हर चीज़ करनी चाहिए, या फिर मैं कहूँगी बैलेंस तरीके से हर चीज़ को डील करना चाहिए। और इस वीक फिर से देखिए पर्सनल फ्रंट के कार्ड्स को देखें तो एक इमेच्योर एनर्जीज दिख रही हैं, केयरलेसनेस दिख रही है, बिना सोचे समझे कुछ रिस्क आप या फिर कोई इंसान लेते हुए दिख रहे हैं। तो ऐसा आप भी अगर कैंसेरियंस पाएँ तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है navigating by the stars, follow your bliss. तो देखिए ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। सबसे पहली चीज़ कि आप जहाँ तक देख सकते हैं आप वहीं तक ही you know देख के आगे बढ़ते रहें, यानी कि बहुत फ्यूचर के बारे में प्लानिंग ना करें, बहुत ज़्यादा अगेन फ्यूचर के बारे में ना सोचें। और देखिए ये गाइडेंस ज़्यादा मुझे पर्सनल फ्रंट के लिए दिख रही है, क्योंकि पर्सनल फ्रंट के लिए आप किसी चीज़ के लिए हो सकता है इस वीक ओवर इम्पल्सिव हो रहे हैं, ओवर जल्दबाजी कर रहे हैं। तो फिर से देखिए नेविगेटिंग बाय the stars के कार्ड का मैसेज आपके लिए है कि आप अगेन बहुत दूर तक ना प्लान करें। जैसे होता है ना, जब हम रात को ट्रैवल कर रहे होते हैं हमें सामने कुछ भी नहीं दिख रहा होता है, तो जहाँ तक हमारी हेडलाइट हमें दिखा रही होती है हम वहीं तक देख के आगे बढ़ते रहते हैं और अपनी मंजिल तक हम पहुंच जाते हैं। तो देखिए एक गाइडेंस, एक एडवाइस ये है। दूसरी गाइडेंस आप लोगों के लिए होगी कि अगर आपको लगे कि भाई किसी से गाइडेंस लेने से आप और क्लियर हो सकते हैं, आपको और ज़्यादा समझ या फिर अंडरस्टैंडिंग आ सकती है जो भी आप कर रहे हैं, तो आप ज़रूर वो गाइडेंस, वो काउंसलिंग लें। क्योंकि देखिए यहाँ पे the fool के कार्ड में हमने देखा कि एक इमेच्योर एनर्जीज हैं, तो कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस आप बिना किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे हुए ना लें। और वही चीज़ यहाँ पे नेविगेटिंग बाय the stars का कार्ड कहता है कि अगर अगेन गाइडेंस और काउंसलिंग लेने की ज़रूरत है तो आप ज़रूर लें, क्योंकि कितनी बारी क्या होता है ना, हमें लगता है कहीं सामने वाला मना ना कर दे इसलिए हम नहीं लेते हैं, और कितनी बारी हमें लगता है कि हम बिल्कुल ठीक हैं और हमें किसी गाइडेंस, किसी एडवाइस की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए गाइडेंस एडवाइस लेने में कोई हर्ज नहीं होता है। आपको ठीक नहीं लगेगी तो आप मत लेना उसको, या फिर मैं कहूँगी कि मत उसको अप्लाई करना अपनी लाइफ में। लेकिन जब आप गाइडेंस लेते हैं तो दो चीज़ें होती हैं। <clears throat> देखिए कई बार सामने वाले का व्यू पॉइंट सुन के आपको अपने व्यू पॉइंट पे और कन्विक्शन आ जाती है, और कई बारी देखिए आपको एक डिफरेंट नज़रिया, डिफरेंट एंगल उसी चीज़ के लिए मिल जाता है। और दोनों ही सिनेरियो में देखिए कहीं आप बेटर डिसीजंस ले पाते हैं, बेटर तरीके से चीज़ों को डील कर पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे।
तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।